शिक्षकों कर्मचारियों के अभाव की जो स्थिति है, विलंबित सत्र की जो स्थिति है, इस सबको ध्यान में रखते हुए अभी तत्काल इस तरह के राष्ट्रीय नीति को Bihar लागू करने में पूरी तरह से सक्षम नहीं है। सरकार की ने अपनी मंशा स्पष्ट कर दी है कि अभी हड़बड़ी में जब हमारे पास शिक्षक की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, चार वर्षीय कोर्स के लिए और शिक्षक कर्मचारी की ज़रूरत पड़ेगी, हमारा फिनेंशियल इम्प्लीकेशंस होगा उसमें बहुत सारा, तो ऐसी परिस्थिति में तत्काल इसको लागू करने का इरादा नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar में हूं आपके साथ असलम अब्बास। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर chandrashekhar हमेशा अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहते हैं। कभी रामचरितमानस को लेकर, तो कभी शिक्षक बहाली को लेकर, तो कभी कोई राजनीतिक मुद्दा को लेकर। लेकिन इस बार Bihar के शिक्षा मंत्री chandrashekhar ने साफ तौर पर जो कहा है वो है नई शिक्षा नीति को लेकर। नई शिक्षा नीति को लेकर उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि Bihar में नई शिक्षा नीति को लागू नहीं किया जा सकता है। जी हाँ, इसी लहजे में, इसी अंदाज में Bihar के शिक्षा मंत्री ने साफ कह दिया है कि Bihar में मौजूदा समय में नई शिक्षा नीति जो भाजपा की सरकार ने लाई है उसे लागू नहीं किया जा सकता है। उन्होंने साफ तौर पर केंद्र सर को, केंद्र सरकार को चैलेंज, चुनौती भरे लहजे में कहा है कि Bihar में नई शिक्षा नीति को किसी भी कीमत पर लागू नहीं किया जाएगा। जरा सुनिए Bihar के शिक्षा मंत्री chandrashekhar किस तरीके से बोल रहे हैं नई शिक्षा नीति को लेकर।
ये, ये स्पष्ट है, अभी आप थे ऑडियंस में और आप सारी बातों को सुन रहे थे कि हमारे पास आधारभूत संरचनाओं की जो स्थिति है, शिक्षकों कर्मचारियों के अभाव की जो स्थिति है, विलंबित सत्र की जो स्थिति है, इस सबको ध्यान में रखते हुए अभी तत्काल इस तरह के राष्ट्रीय नीति को Bihar लागू करने में पूरी तरह से सक्षम नहीं है और इसलिए हम आने वाले वर्ष में इस तरह की नीति पर Bihar सरकार विचार करेगी।
असफलता जता तो ये सर ये, ये जो सत्र है, जो मौजूदा सत्र है दो हज़ार, दो हज़ार तेईस, इस ये जो विश्वविद्यालय इसमें एडमिशन लेंगे सीबीसीएस में या नहीं लेंगे?
स्पष्ट है कि सरकार की ने अपनी मंशा स्पष्ट कर दी है कि अभी हड़बड़ी में जब हमारे पास शिक्षक की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, चार वर्षीय कोर्स के लिए और शिक्षक कर्मचारी की ज़रूरत पड़ेगी, हमारा फिनेंशियल इम्प्लीकेशंस होगा उसमें बहुत सारा, तो ऐसी परिस्थिति में तत्काल इसको लागू करने का इरादा नहीं है।
हाँ। हाँ।
आगे आने वाले वर्ष में सरकार इस पर विचार करेगी।
ठीक, यानी सर ये राजभवन पे छोड़ रहे हैं आप लोग, यानी।
आगे आने वाले वर्ष में सरकार इस पर विचार करेगी।
तो आपने Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री chandrashekhar को सुना है किस तरीके से वो बोल रहे हैं कि Bihar में नई शिक्षा नीति को लागू किसी भी कीमत पर नहीं किया जाएगा। आने वाला कुछ समय के बाद Bihar सरकार इस पर विचार कर सकती है कि लागू करना है कि नहीं करना है। कारण क्या कुछ है, क्यों नहीं लागू करना है, क्यों लागू नहीं हो सकता है, आगे सरकार क्यों विचार करेगी, इन तमाम बातों को खुद प्रोफेसर chandrashekhar बता रहे हैं और साफ तौर पर कह रहे हैं कि केंद्र सरकार ने मौजूदा समय में जो नई शिक्षा नीति बनाई है उसे Bihar में लागू नहीं किया जा सकता है। तो नई शिक्षा नीति के बारे में Bihar में लागू नहीं करने के जो शिक्षा मंत्री का बयान है, Bihar सरकार का जो फैसला है, उसके बारे में आप अपनी राय क्या रखते हैं? Bihar के बच्चों के भविष्य शिक्षा को लेकर आपको क्या लगता है, कैसा होगा, किस तरह से शिक्षा में Bihar विकसित राज्य बन पाएगा? इन तमाम बातों को लेकर हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताइए और मेरे पास कमेंट जरूर पहुंचाइए। दूसरी खबर के लिए Live Bihar के साथ बने रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।